तकरीबन पांच चरणों का ये चुनाव चला, दो महीने तक चुनाव प्रचार चला।
ये
आप जाहिर सी बात है कि लगातार चुनाव प्रचार कर रहे थे। आप जहां जेएमएम के उम्मीदवार लड़ रहे थे वहां तो आप जा ही रहे थे, महागठबंधन की दूसरी पार्टियां जहां से लड़ रही थी वहां भी आपने चुनावी सभा की, पूरी जोरदार तरीके से सभा की। तो चुनाव में तलखी भी देखने को मिली, तमाम बातें सामने आई। तो किस तरीके का एक्सपीरियंस रहा ये चुनाव प्रचार का, ये लंबा पांच चरणों का चुनाव? हेमंत जी।
हमने तो कहा कि ये चुनाव बड़ा विचित्र रहा और अनुभव भी हमको कई मिले।
हम्म।
आज इस देश का नहीं दुनिया के सबसे ताकतवर राजनीतिक दल से हमारा टक, इस राजनीतिक संग्राम हुआ, जो भारतीय जनता पार्टी अपने आप को कहती हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन दुर्भाग्य की बात है कि हो सकता था कि परिस्थितियां कुछ और होती जब इस राज्य में व्यवस्थाएं कोई किसी और के हाथ में होता।
हम्म। हम्म।
आज स्थिति ये भी बनी इस चुनाव में, जो माननीय हमारे मुख्यमंत्री जी रघुवर दास जी, वो भी स्टार प्रचारक हैं, मैं भी स्टार प्रचारक हूं अपने पार्टी का,
हम्म।
और उस स्टार प्रचारक को जीतने के लिए सुपर डुपर स्टार प्रचारक को जमशेदपुर उतरना पड़ा,
जी।
जो भारतीय जनता पार्टी के थे।
जी जी
आपने देखा अमित शाह जी भी गए वहाँ और मोदी जी भी गए, अनेक लोग गए, और पता नहीं हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी की नैया पार होती है कि नहीं होती, इसका भी अभी संभावना में कई क्वेश्चन मार्क खड़े हैं।
जी।
तो आज अनुभव तो बहुत अच्छा रहा।
अच्छा, कहते हैं सब कुछ जीत लिया लेकिन घर नहीं जीता। अगर घर अपना इलाका नहीं जीता तो फिर मजा नहीं आता। तो मैं हेमंत सोरेन जी से जानना चाहता हूं कि आपका गढ़, हालांकि विरोधी नहीं मानते, विरोधी कहते हैं कि नहीं संथाल गढ़ नहीं है जेएमएम का, लेकिन फिर भी मुझे लगता है जितने पॉलिटिकल एक्सपर्ट्स हैं जो सियासत झारखंड की समझ रहे हैं वो सब जानते हैं कि संथाल जेएमएम के नाम से जाना जाता है, उसका गढ़ है। संथाल में क्या होगा इस बार? क्योंकि अब प्रचार का वक्त नहीं है और अब काल्पनिक दावे का वक्त नहीं है, इसलिए मैं चाहता हूं कि आप ईमानदारी से बताएं कि संथाल में इस बार क्या होगा।
बिल्कुल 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 अभिषेक जी, मैं आपको बहुत स्पष्ट रूप से कहूँगा कि जो विगत चार चरण के चुनाव जो हुए हैं, जो उसका मूड रहा है, उस मूड में और मतलब इजाफा हुआ है। लोगों ने मतलब कहा जाए कि पांचों चरण का जो चेहरा होगा वो लगभग एक ही ट्रेंड की ओर जाएगा।
जी।
एक के बाद एक जो चुनाव होते गए और उस चुनाव में जो स्पीड आई है चुनाव, आपने देखा कि वोट अब प्रतिशत भी बहुत ताबड़तोड़ संथाल परगना में हुआ है।
जी बिल्कुल।
तो आप बाकी और सब चुनाव चरणों में थोड़ा कम देखने को मिला।
बिल्कुल, और चरणों में 60-65 के आसपास रहा है, कुछ सीटों पर 70 प्लस, लेकिन यहां ओवरऑल 71% से भी ज्यादा मतदान है।
तो ये देखिएगा कि यहाँ जी, तो आप देखेंगे कि यहाँ का परिणाम भी अप्रत्याशित होगा। बहुत चीज़ें आप यहाँ पर चौंकाने वाली चीज़ें देखेंगे। और मैं इंतज़ार कर रहा हूँ, जो मैं चूँकि ये अभी बोल करके अपनी पीठ नहीं थपथपाना चाहता, थोड़ा सा मैं इंतज़ार कर रहा हूँ सब्र के साथ। हमारा बहुत मतलब अटूट रिश्ता है और उसी के साथ हम तेईस तारीख का इंतज़ार कर रहे हैं कि कुछ चौंकाने वाली बातें जो है
हम्म हम्म।
नहीं, बिल्कुल आप शालीनता के साथ ये कह भी रहे हैं और आपके चेहरे की लेकिन मुस्कान ये बता रही है कि एक
वो होंगी कि नहीं होंगी।
बिल्कुल।
आत्मसंतुष्टि का भाव आपके चेहरे पर दिख रहा है कि अपने लोगों के बीच में अगर आप विश्वास और उनका प्यार पाते हैं तो उसकी खुशी कई गुना बढ़ जाती है। आप भले ही सारे इलाके जीत ले, लेकिन अपने परिवार, अपने आसपास के लोगों का प्यार पाना। राजेश कुछ पूछ रहे थे। जी
बिल्कुल हेमंत जी, ये सवाल मेरा है कि आप कई सालों से झारखंड की सियासत कर रहे हैं और यह आपका पहला चुनाव नहीं था, लेकिन इससे पहले होता यह था कि गुरुजी नेतृत्व करते थे, वो आपके साथ रहते थे, हालांकि इस बार भी थे, लेकिन स्वास्थ्य कारणों की वजह से उनकी सक्रियता में कमी आई थी। तो ये जो अनुभव था आपके लिए कि बिल्कुल फ्रंट होकर आगे आकर बढ़ना, आगे जाना, तो ये एक्सपीरियंस जरा बताइए।
ये मेरा ही नहीं, ये सब लोगों के दल में, सभी लोगों के पार्टी में ये बदलाव होता है।
जी।
आज आदरणीय गुरुजी निश्चित रूप से एक लंबी लड़ाई उन्होंने लड़ी है, वो लड़ाई जीती भी है और बाकी की लड़ाई, और एक उम्र में आदमी कितनी जंगें जीत सकता है, राजनीतिक जंग, राजनीतिक वो भी रास्तों के साथ आगे बढ़ना।
हम्म। हाँ।
और आज एक उम्र के पड़ाव में है, लेकिन आज के दिन में भी, आज आपने देखा इस बार चुनाव में भी वो सक्रिय भूमिका में रहे। ऐसा नहीं कि उन्होंने एक दो सभाएं की, उन्होंने भी पचास साठ सभाएं की हैं और गठबंधन को उन्होंने भी, उनकी गठबंधन की डोर खींची है उन्होंने।
हम्म।
उनके बगैर तो ये परिकल्पना पूरी हो ही नहीं सकती। और हाँ, ये बात ज़रूर है कि मुख्य ये में लीड रोल पे हम ज़रूर रहे और अपने साथ साथ अपने दल के साथ साथ गठबंधन के भी लोगों को हम लोगों ने कवर अप किया, उनकी भी चीज़ों को आगे बढ़ाने का प्रयास किया। और मुझे लगता है कि गठबंधन के हमारे साथी भी बेहतर प्रदर्शन करेंगे और पूरा झारखंड मुक्ति मोर्चा तो करेगा ही करेगा, साथ में हमारे गठबंधन के भी लोग काफ़ी अच्छा प्रदर्शन करेंगे।
हेमंत जी, एक सवाल और है, बिहार के दर्शक भी इस वक्त देख रहे हैं आपको। कल तेजस्वी यादव बिहार के नेता प्रतिपक्ष है, उन्होंने आपको ट्वीट के जरिए बधाई दी थी और लिखा था बधाई हो हेमंत सोरेन जी इन एडवांस, ये लिखा था। आपने रिट्वीट किया, आपने लिखा कि समर अभी शेष है, लेकिन अब समर खत्म हो चुका है। हेमंत जी, आप बताइए, उस ट्वीट का भी जवाब दीजिए हमारे सामने।
<laughs> देखिए, हम लोग साथ में हैं, उन्होंने भी चुनाव प्रचार प्रसार किया है यहाँ पर और निश्चित रूप से उनकी भी नज़र है इस चुनाव के नतीजों को लेकर, उनकी भी चिंता होगी और उन्होंने जो कहा इसके लिए मैं उनको धन्यवाद भी देता हूँ। और निश्चित रूप से आज चुनाव ख़त्म हुआ है, आप लोग अपने एग्जिट पोल दिखा रहे हैं, उस हिसाब से अगर हम आपकी तरफ से कहें तो वो लोग आ, उन लोगों को भी हम इनविटेशन पर ज़रूर उनको भी हम लोग भेजेंगे आप लोगों के आंकड़े के अनुसार।
अच्छा, आदिवासी बहुल जो क्षेत्र हैं, जैसा कि आप कह रहे थे, चूंकि सीएनटी एसपीटी एक्ट मुद्दा बना था और रघुवर सरकार के कार्यकाल के शुरुआती दौर में ही यह मुद्दा बन गया, क्या आप, हालांकि ठीक है रघुवर दास सरकार का अपना फैसला था, लेकिन एक विपक्ष के तौर पर, एक विरोधी के तौर पर, क्या आप मानते हैं कि वो वाकई बीजेपी के लिए एक आत्मघाती फैसला था, उस तरफ कदम बढ़ाना?
नहीं, बहुत सारे ऐसे विषय हैं और वो एक नहीं है, C N T S P T की बात हो, स्थानीय नीति की बात हो, फॉरेस्ट राइट एक्ट की बात हो, या जेपीएससी का इशू है, नौ
मैं मैं इसमें एक एक बात जोड़ दूं कि दरअसल मैंने ये सवाल इसलिए पूछा खासतौर पर सीएनटी एसपीटी के बारे में हेमंत जी, क्योंकि जो भी पॉलिटिकल एक्सपर्ट्स हैं वो यही कह रहे हैं कि आदिवासी बहुल क्षेत्र में बीजेपी को बहुत बड़ा झटका लगेगा इस बार चुनाव में, ये आकलन कह रहा है।
एंटी ट्राइबल इमेज बन गई सरकार की, सब ये कह रहे हैं।
वो एक इमेज बन गई है सरकार।
नहीं नहीं, ये ये, ये तो ये, ये नहीं, ये बात तो आपको अगर आप देखेंगे कि लोकसभा में ही इसकी एक आहट सुनाई दी गई है। आपने लोकसभा में जितने भी हमारे यहाँ के रिजर्व सीट्स हैं जहाँ से ट्राइबल लोग कुछ प्रत्याशी के रूप में चुने जाते हैं, भले भारतीय जनता पार्टी के लोग जीत गए, लेकिन किस मशक्कत के साथ उनको जीत हासिल हुई है वो भारतीय जनता पार्टी के लोग जानते हैं। और आहट उसी समय थी, और, और इसकी पूरी तरीके से मैं इस उस आहट को सुन रहा था, समझ पा रहा था,
हम्म
क्योंकि ये विषय सिर्फ चुनाव का विषय नहीं रहा है, ये देश आज़ाद होने से पहले से इस विषय को लेकर के यहाँ के लोग संघर्षरत रहे हैं।
हम्म हम्म
आज ये विषय ऐसा विषय है कि इसको बिना सोचे समझे अगर किसी तरीके की कोई आ, किसी तरीके से उस पर कार्रवाई होती है या उस पर, आज आपको पता है इस इस आंदोलन में हजारों हजार लोगों पर एफआईआर हुआ, केसेस दर्ज हो गए। और आज सरकार को जब ये सरकार ने माना कि नहीं ये हम नहीं करने जा रहे हैं, ये अपने उन्होंने बिल को वापस लिया है, वो भी ऑफिशियली वापस नहीं लिया है, अनऑफिशियली वापस लिया है, खाली मौखिक रूप से। और इस विषय पर जितने भी लोगों पर केस हुआ, आज के दिन में भी वो गरीब, किसान, मजदूर, पढ़े लिखे नौजवान जो कॉलेज वाले हैं, बच्चे हैं, ये अपनी पढ़ाई उनको छोड़ छोड़ करके जेल में जाना पड़ रहा है, बड़ी मुश्किल से बेल लेना पड़ रहा है। और आज इतने पैमाने पर यहाँ पर लोग परेशान, कम से कम 25 से तीस हजार लोगों पर एफआईआर हुआ था और सभी लोग उस कानून के विरोध में रहे थे, इनके कार्रवाई के विरोध में थे।
हम्म
आज स्वाभाविक रूप से आप किसी को इतने बड़े पैमाने पर आहत करेंगे तो उनका दर्द तो उनको होगा ही। तो ये आक्रोश था लोगों में, आग धधक रही थी, इंतजार कर रहे थे लोग, और समय आया, लोगों ने अपना आक्रोश मतों के रूप में दिखाया है।
हम्म क्योंकि सरकार ये कह रही थी कि दरअसल C N T S P T act का विरोध किया जा रहा है, लेकिन हकीकत में वो जमीन जो है आदिवासियों की, उसके जरिए उनका विकास हो सकता है, उनकी तरक्की हो सकती है। लेकिन क्या आपको लगता है कि यह आप लोग समझाने में कामयाब हो गए कि नहीं, बगैर उनकी जमीन छीने जो स्थिति है यथावत रहे और तब भी हम विकास कर सकते हैं? आदिवासियों को ऐसा लगा कि नहीं, विपक्ष सही कह रहा है, क्योंकि सरकार का बैकफुट पर आ जाना उस फैसले पर यही बता रहा था कि मैसेज चला गया।
देखिए राजेश जी, ये कानून कभी भी विकास में बाधा नहीं रहा है। आपको मालूम होना चाहिए कि इस कानून के रहते इस देश में एशिया का बिगेस्ट प्लांट लगे, उद्योगों लगे हैं यहाँ पर। आज ये एक्ट रहते हुए कई कारखाने लगे, टाटा जैसी कंपनी बस गई, बिरला जैसी कंपनी यहाँ आके एस्टेब्लिश्ड हुई। आज देश के नामी गिरामी उद्योग घराने यहाँ पर इसी के कानून के रहते हुए बन एस्टेब्लिश्ड हुए। यहाँ बड़े बड़े वाटर रिजर्वायर बने। आज कहीं से ये नहीं रहा, ये कानून बाधक नहीं रहा। हाँ, ये बात जरूर है कि आज विकास के नाम पर जिस तरीके से लोगों को पूर्व में लोगों ने सरकार को सहयोग किया, उसका एक्सपीरियंस बहुत अच्छा लोगों को नहीं मिला।
जी,
उसका जो ये होना था, रिफ्लेक्शन होना था, ये रिफ्लेक्शन जस्ट उसके उलट हो गया।
हम्म।
लोगों ने ज़मीनें तो दे दी। आज भी आपको हम बताएं कि 70% ज़मीन और पॉपुलेशन दोनों आज इस राज्य में गायब हैं।
बिल्कुल। हेमंत जी, एक अहम सवाल है और ये सवाल अगर आपसे नहीं लेंगे तो ये चर्चा अधूरी रह जाएगी।
आज पॉपुलेशन भी यहाँ पर आज़ादी के बाद से घटी।
हेमंत जी, एक और महत्वपूर्ण सवाल है, अगर ये सवाल आपसे नहीं लेंगे तो चर्चा अधूरी रह जाएगी। जो लोग छोड़ के चले गए थे चुनाव से ठीक पहले, अगर आपकी सरकार आती है, जो एग्जिट पोल का नतीजा अगर सही साबित होता है, तो उन लोगों के लिए क्या कहेंगे?
हाँ बिल्कुल पूछा जाए।
चुनाव के ठीक पहले पांच साल आपके साथ रहे और चुनाव के ठीक पहले चले गए।
अभी वो देखिए, इस विषय का तो हम लोग चुनाव के बाद अब वो लोग किस हालात में है, पहले तो उनकी स्थिति, कुछ लोग चुनाव लड़ने के लिए यहाँ से गए, इनको लगा होगा कि हम आ, किसी को रघुवर जी बहुत पसंद आए तो किसी को कोई पसंद आया, इस हिसाब से लोगों ने अपना कुछ कुछ निर्णय लिया है।
हम्म। हम्म।
और राज्य की जनता उनको भी जवाब देगी और जो समय कहेगा उस हिसाब से हम लोग भी अपनी चीज़ों को निर्णय लेंगे।
हम्म।
मतलब आपके दरवाजे किसी के लिए बंद नहीं है, अगर कोई आना चाहे अगर आपकी पार्टी के साथ तो आप आप स्वागत करेंगे उनका।
ये पार्टी का निर्णय है होगा। ये अभी मुझे लगता है कि ये जो सवाल है आपका, ये सवाल थोड़ा सा ये जो विषय से हम लोग, जिस विषय पर हम लोग चर्चा कर रहे हैं उससे अलग हट करके इसका कुछ और मायने निकल रहा है।
हम्म।
इस वजह से मुझे नहीं लगता है कि मैं भी इस सवाल को अभी आपके सामने कोई बात रखने की पोजीशन में हूँ, लेकिन ये जरूर ये संगठनिक विषय है, संगठन के साथ ये निर्णय लिए जाएंगे।
जी जी। जी। अच्छा, एक चीज़ और मैं कहूँगा कि चूंकि देखिए ऐसा होता है कई बार कि आपने जैसे मुद्दे की बात की थी कि राष्ट्रीय मुद्दे कई बार उठ जाते हैं और क्षेत्रीय मुद्दे चले जाते हैं, लेकिन आप मानते हैं कि अगर प्रदेश से बाहर के लोग ज्यादा आकर प्रचार करते हैं तो उसका भी कुछ नेगेटिव मैसेज जाता है, क्योंकि यहां पर झारखंड मुक्ति मोर्चा के लिए हेमंत सोरेन स्टार प्रचारक थे, शिबू सोरेन स्टार प्रचारक थे, पार्टी के बड़े नेता थे। कांग्रेस के लिए बाहर से राहुल गांधी जरूर आ रहे थे, लेकिन स्टार प्रचारक प्रदेश स्तर के भी बहुत सारे थे। और अगर बीजेपी की बात करें तो उसमें स्टार प्रचारक बाहरी ज्यादा थे, चाहे वो नितिन गडकरी हो या फिर रविशंकर प्रसाद हो या कोई भी नेता हो या फिर अमित शाह हो या खुद प्रधानमंत्री हो, क्या उसका जो है वो नेगेटिव भी मैसेज जाता है क्या? ऐसा लगता है क्या?
देखिए, ये तो भारतीय जनता पार्टी राष्ट्रीय दल है, कांग्रेस राष्ट्रीय दल है, निश्चित रूप से उनके पास नेताओं का एक बड़ा जखीरा है
हम्म।
और उनका उपयोग तो होना ही है। लेकिन हाँ, ये बात जरूर है कि वो लोग किस मुद्दे के साथ आ रहे हैं। आज संविधान में कहीं नहीं लिखा है कि वो लोग प्रचार नहीं करेंगे, लेकिन विषय सबसे बड़ा महत्व होता है और विषय के साथ लोग जुड़ते हैं और विषय के साथ लोग निर्णय लेते हैं। आज जिस विषय को लेकर ये चले हैं वो विषय कहीं ना कहीं, वो तो खैर इनके यहाँ पर वही तो मैंने कहा कि यहाँ के स्टार प्रचारक को की नैया पार कराने के लिए सुपर स्टार प्रचारक जी को वहाँ पर उतरना पड़ता है।
क्योंकि प्रदेश की जमीनी हकीकत से वो लोग वाकिफ नहीं है।
और हमारे लिए क्या है, तो हम तो अपने स्टार प्रचारक हम ही हैं, प्रत्याशी भी हम ही हैं, चुनाव भी प्रचार भी करना है औरों का, अपनी भी प्रचार करनी है। यहाँ तो जूता पाठ से चंडी पाठ खुद का है। आज इनके पास तो आपके पास मीडिया के सामने बोलने वाला अलग चेहरा है, पब्लिक के सामने बोलने वाले अलग चेहरा है, पेपर प्रिंट मीडिया के सामने अपनी चीज़ों को एस्टेब्लिश करने वाले अलग, इनकी तो पूरी फौज खड़ी है। हम तो एक अदना सा व्यक्ति हैं और हम लोग बिल्कुल अपनी ज़मीनी हकीकत के साथ चलते हैं।
बिल्कुल
और उस हकीकत हमने कहा कि हम एक सकारात्मक एजेंडा के साथ लोगों के बीच में गए, अपने योजनाओं के साथ बीच में गए, उन लोगों के बीच में गए और लोगों का निश्चित रूप से मुझे ये हमारी सभाओं को अगर आपने देखा होगा, ट्रैक किया होगा, तो हमारे पास लोग भाड़े के लोग नहीं आते थे।
बिल्कुल। हम्म। जी।
हमारे यहाँ लोग मतलब कैरी करके ढो के नहीं लाए जाते हैं।
जी।
और जबकि इनके सभाओं में किस तरीके से लोग आते हैं आपको पता होगा, चुनाव के बीच में जैसे पीएस की कुछ महिलाओं को धमकी दे करके सभाओं में आने की कही जाती थी, नहीं जाने पर उनके जो सरकार के द्वारा दिया जाता पैसे वो काटे जाएंगे, पहले भी काटे गए हैं, उन लोगों ने चुनाव आयोग में कंप्लेन भी किया है।
बिल्कुल।
ऐसे कई चीज़ें आप देखेंगे कि यहाँ पर होता रहा है। और जिस तरीके से बाकी आम नागरिक तो परेशान परेशान था ही, बल्कि सरकार के अंदर में भी जो लोग कार्यरत हैं उनके अंदर में भी एक बहुत बड़ी आक्रोश जन्म ले रहा था, क्योंकि आज सरकार तो मैंने कहा पहले भी कहा सरकार तो यहाँ चल ही नहीं रही थी, मुझे नहीं लग रहा था कि सरकार चल रही है।
जी। जी। बिल्कुल, एक सवाल है, वक्त की वक्त की वक्त की कमी है हेमंत जी, और जाहिर सी बात है कि बड़ा अच्छा INTERVIEW चल रहा है आपका।
ये सिर्फ अपने राजनीतिक एजेंडे के साथ आगे बढ़ रहे थे और
एक अंतिम सवाल, यहां सरकार बनाने की संभावनाओं पर बात हो रही है और फिलहाल संभावना आपकी तरफ है, कितनी अलग होगी आपकी सरकार इस सरकार से?
ये सरकार झारखंड के दिलों और उनके भावनाओं के साथ आगे बढ़ेगा। और हमें पता है, चूंकि ये राज्य हमारे आदरणीय गुरुजी, हमारे अगुआ साथियों के द्वारा एक लंबे संघर्ष के बाद लिया गया है, पाया गया है। हमें जितनी पीड़ा इस राज्य के प्रति है, मुझे शायद ही है कि कोई और किसी को हो सकता है। और मुझे पता है कि हमें कहाँ किस तरीके से लोगों को किस चीज़ की आवश्यकता है, हमें किस चीज़ों पर प्राथमिकता पहली, दूसरी, तीसरी देनी है।
जी। चलिए, बहुमत भी अगर मिलता है तो ये गठबंधन की सरकार होगी, बहुमत भी मिलता है गठबंधन की सरकार होगी।
और बहुत ज़्यादा ये नहीं, हाँ ये बात ज़रूर था।
लेकिन हेमंत सोरेन जी, चूंकि रघुवर दास की सरकार ये दावा करती रही कि इस 19 साल में पहली बार 5 साल एक सरकार चली, बहुमत के साथ सरकार चली, ये बताएं कि क्या इस बार ये जो उनके दावे होते थे कि पहले की सरकारें जो थी वो ढुलमुल होती थी, इस बार ऐसा नहीं होगा, पूरे 5 साल आप चलाएंगे सरकार बढ़िया से, अगर मौका मिला तो?
बिल्कुल, देखिए हम सर, राज्य के विकास से हम किसी तरीके का कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे और यहाँ के लोगों की भी नज़रअंदाज बिल्कुल हम बर्दाश्त नहीं करेंगे।
जी।
इसके लिए आपने देखा होगा कि हम अपने कार्यकाल में, अपने सरकार में, हम लोगों ने सरकार में कई कड़े कदम भी उठाए अपने गठबंधन साथियों के साथ, चाहे कोई भी किसी भी तरीके का कोई इस तरीके से नहीं नज़रअंदाज कर सकेगा इस राज्य को।
जी।
और थोड़ा सा अनुभव भी प्राप्त हुआ है, तो कैसे इसको आगे ले जाना है अब चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, बस समय का इंतजार है और दूसरे दिन से चीज़ें बदलते नजर आएंगी।
जी। चलिए हेमंत सोरेन जी, आ, मैं मेरी तरफ से अभिष, मैं अभिषेक और राजेश हमारे सहयोगी, हम दोनों की तरफ से आपको बहुत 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 सारी शुभकामनाएं। उम्मीद करते हैं कि आपका विश्वास जो है वो कायम रहे और जना।